हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है लाउद्दीन। आज का इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप रियलमी का डिवाइस यूज करते हो, Realme Y 3.0 का डिवाइस यूज करते हो या Realme Y 4.0 का डिवाइस यूज करते हो, तो top 20 plus amazing hidden feature के बारे में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक बने रहे, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक बने रहे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ कि सबसे पहला फीचर आपको क्या देखने को मिल जाएगा। मोबाइल की सेटिंग आपको ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ से नीचे आपको स्लाइड करते जाना है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। एडिशनल सेटिंग पे जैसे आप क्लिक करते हो आपको यहाँ से नीचे स्लाइड करते जाना है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा जेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों स्क्रीन ऑफ जेस्चर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारा फीचर आपको देखने को मिलेगा। चलिए मैं बता देता हूँ, एक एक फीचर करके मैं बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ड्रॉ और टू ओपन कैमरा, इससे जैसे ही आप ऑन कर दोगे इससे आपको क्या बेनिफिट होगा चलिए मैं बता देता हूँ। मान लीजिए कि आपका स्क्रीन ऑफ है, यहाँ पे आपको ओ लिखना है, आपका जो कैमरा है चालू हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको वेट कर लेना है, आपको जो कैमरा है चालू हो जाएगा। सिर्फ आपको बंद स्क्रीन पे आपको ओ लिखना है, आपका कैमरा चालू हो जाएगा। ये फीचर आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अब चलिए मैं बता देता हूँ कि सेकंड फीचर आपको क्या देखने को मिल जाएगा। फिर से आपको मोबाइल की सेटिंग आपको वहाँ पे चल जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते draw V to turn torch on और ऑफ, यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही आप इसे ऑन कर दोगे इससे आपको फ़ायदा क्या होगा दोस्तों चलिए मैं बता देता हूँ। फिर से आपको यहाँ से मोबाइल को मोबाइल को क्या करना है, स्विच बंद कर देना, स्क्रीन बंद कर देना। उसके बाद यहाँ पे आपको भी लिखना है, आपका जो फ्लैश लाइट है जल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो फ्लैश लाइट है जल चुका है। फिर आपको भी लिखना है, फ्लैश लाइट है बंद हो चुका है। ये फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। ये फीचर आपको कैसे लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट फीचर आप क्या देखने को मिल जाएगा चलिए मैं बता देता हूँ। आपको स्क्रीन पे होल्ड करके रखना है। स्क्रीन पे होल्ड करके रखने के बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। आइकन पे जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको एक नया फीचर देखने को मिलेगा। फीचर आपको कहाँ देखने को मिल जाएगा चलिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपको कस्टम पे क्लिक करना है। कस्टम पे जैसे आप क्लिक करते हो दोस्तों आपको यहाँ से नीचे स्लाइड करते जाना है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक फीचर आपको देखने को मिलेगा मैच वॉलपेपर कलर का। यहाँ पर देख सकते हैं मैच वॉलपेपर कलर का जो फीचर देखने को मिला आपको उसे ऑन कर देना है। जैसे आप उसे ऑन करो दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन है ब्लैक एंड व्हाइट में हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फटाफट से अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद देख सकते हैं कि दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन है ब्लैक एंड व्हाइट में हो गया है। ये फीचर आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ कि नेक्स्ट फीचर आपको क्या देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट फीचर के लिए दोस्तों आपको मोबाइल सेटिंग फिर से आपको ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद नीचे आपको स्लाइड करते जाना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। एडिशनल सेटिंग पे जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पर नीचे स्लाइड करते जाना है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शन का। डेवलपर ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
डेवलपर ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पे बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर आपको देखने को मिलेगा। उस फीचर को आपको ऑन करना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलो दोस्तों कौन सा फीचर मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ से नीचे स्लाइड करते जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा वॉल्यूम का। तो यहाँ पर देख सकते हैं एनेबल वॉल्यूम का जो ऑप्शन देखने को मिला है। अगर आपका ये ऑफ है तो ऑन कर देना है। ऑफ रहने से दोस्तों आपका स्पीकर का जो साउंड है वो कम आएगा, तो इसे ऑन रहने से आपका वॉल्यूम जो है इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों इसको क्या करना है दोस्तों, आपको हमेशा के लिए ऑन रखना है, नहीं तो दोस्तों आपको वॉल्यूम जो है कम आएगा। फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर से आपको मोबाइल का सेटिंग आपको ओपन कर लेना है। मोबाइल का सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा वॉलपेपर एंड स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे कलर्स का, कलर पे आपको क्लिक कर देना है। कलर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या फ़ायदा देगा चलिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा जो ब्लू कलर का जो दिख रहा है, यहाँ पे देख, देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू कलर का दिख रहा है। अगर इसका आप कलर चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से आप कलर चेंज कर पाओगे। ये फीचर आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ कि नेक्स्ट फीचर आपको क्या देखने को मिल जाएगा। मोबाइल की सेटिंग आपको फिर से आपको ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पे नीचे स्लाइड करते जाना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा बैटरी का, बैटरी पे आपको क्लिक कर देना है। बैटरी पे जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों, ये दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है। इस फीचर को आपको ऑन करके रखना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे पावर सेविंग मोड का जो ऑप्शन देखने को मिला है उस पर आपको क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में आपको पावर सेविंग मोड का जो ऑप्शन देखने को मिला है, अगर आपका ये ऑफ है तो इसे ऑन कर देना है। ऑन करने से दोस्तों इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको जो बैटरी ड्रेनिंग जो इशू आ रहा, बैटरी जल्दी ख़त्म हो रहा दोस्तों वो नहीं होगा। बैटरी बैकअप आपको अच्छा देगा इसे ऑन करने से। इसे आपको ऑन कर लेना है। ये फीचर दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है, इस फीचर को आपको ऑन कर लेना है। अब चलिए हम बात कर लेता हूँ कि नेक्स्ट फीचर आपको क्या देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट फीचर के लिए आपको मोबाइल की सेटिंग आपको फिर से ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे स्लाइड करते जाना है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा हैप्टिक एंड टोन्स का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम हैप्टिक्स का, दोस्तों उसको अगर ऑफ है तो इसे ऑन कर देना है। ऑन करने से दोस्तों आपको जो वाइब्रेशन का जो प्रॉब्लम था वो भी आपको सॉल्व हो जाएगा और रिंग टोन का जो प्रॉब्लम था वो भी आपको सॉल्व हो जाएगा। और नीचे तरफ दोस्तों आपको बहुत सारा आपको फीचर देखने को मिलेगा, dial pad tone, lock screen sound, यहाँ पर दोस्तों screen shot sound, touch sound, यहाँ पे सारा फीचर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से दोस्तों आप इसे एनेबल भी कर पाओगे। और रिंग टोन वर्क नहीं कर रहा, वाइब्रेशन वर्क नहीं कर रहा दोस्तों, अगर आपको ये ऑन नहीं कर रहा, ऑन नहीं है तो इसे ऑन कर। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। आपको मोबाइल की सेटिंग फिर से आपको ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आपको स्लाइड करते जाना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा अबाउट डिवाइस का।
अबाउट डिवाइस पे आपको क्लिक कर देना है। अबाउट डिवाइस में जैसे ही आप क्लिक करते हो, अगर आप अपने मोबाइल का रैम को इंक्रीज करना चाहते हो Realme Y 3.0 में, Realme Y 4.0 में, तो दोस्तों यहाँ पे रैम को इंक्रीज कर पाओगे। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जो रैम को जो ऑप्शन देखने को मिला है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर जैसे आप क्लिक करते हो आप यहाँ से रैम को इंक्रीज कर पाओगे। आपको जो रैम चार जी बी का है तो आपका रैम आठ जी बी का हो जाने वाला है। तो यहाँ से दोस्तों आप रैम को इंक्रीज कर पाओगे। अब नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा, आपको मोबाइल की सेटिंग आपको ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से नीचे स्लाइड करते जाना है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा अबाउट डिवाइस का। अबाउट डिवाइस पे आपको क्लिक कर देना है। अबाउट डिवाइस पे जैसे आप क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पे आपको शेयर का जो ऑप्शन देखने को मिला है, शेयर पे आपको क्लिक कर देना है। ये फीचर सिर्फ दोस्तों Realme Y 4.0 में ही देखने को मिलेगा। Realme Y 3.0 में ये फीचर अभी तक देखने को नहीं मिला है। समझ चुके दोस्तों, सिर्फ ये फीचर Realme Y 4.0 में ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों ये फीचर इसको और क्लिक करने के बाद दोस्तों शेयर पे जैसे आप क्लिक करते हो आपको इस तरह से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। मोबाइल का स्टोरेज कितना है, कितना प्रोसेसर है, कितना कैमरा है मोबाइल का और कितना जीबी का रैम है, ये आपको सारा डाटा यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा। ये अपने दोस्तों के साथ शेयर कर पाओगे। यहाँ पे शेयर इमेज के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर पाओगे। ये फीचर आपको कैसा लगा दोस्तों आप मुझे, मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पता चल चुका है जो मैंने आपको फीचर बताया। मैं उम्मीद करता आपको ये पसंद आया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके बताएं दोस्तों वीडियो कैसा लगा। अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर करें। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।